गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज Samanaya aadharik vishaya में जैसा कि हम पर्यावरण पहला चैप्टर पढ़ाए हैं और Udayamita ka Vikash एक चैप्टर पढ़ाना चाह रहे थे, क्योंकि आज Udayamita ka Vikash जिला उद्योग कार्यालय से आपको निकला भी है कि Project Report दीजिए और कोई अगर आप उद्योग लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे। 10 लाख रुपए तक से 25 लाख रुपए तक का आपको अनुदान भी मिल रहा है, मतलब लोन मिल रहा है, जिसमें 25 से 35% तक की छूट भी है। तो 10 लाख तक का आप <coughs> हाँ, मतलब छोटा उद्योग भी लगा सकते हैं, 10 लाख के अंदर का भी। तो आइए देखते हैं Project Report बनती कैसे है। तो परियोजना का निर्माण इसमें एक चैप्टर है जो पहला ही चैप्टर है Udayamita Vikash का, और प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन। तो परियोजना का अर्थ तो एक लाइन में है कि किसी नई वस्तु के निर्माण के लिए योजना बनाना, ये इसी को हम परियोजना कहते हैं। इंजीनियरिंग के छात्र भी यही पढ़ते हैं कि अगर आप कोई नई, नई वस्तु बना रहे हैं तो उसके निर्माण के लिए योजना बनाना ही परियोजना कहलाता है। और परियोजना आकर्षक हो, पहचान यही है इसकी। और इसका चयन करें तो आप जैसा स्थान वगैरह तो रिपोर्ट में सब आ जाएगा। तो आइए इसके जो है प्रमुख चरण आपके होते हैं, वही परियोजना का पर विचार करिए, परियोजना का मतलब क्रियान्वयन की अवस्था बताइए, चयन उसका बताइए, प्रबंध बताइए। तो अब सीधे हम आते हैं, एक Project Report लेते हैं, उसमें आपको आ, समझ में आ जाएगा। देखिए जैसे कि Project Report तैयार करना, तो उसमें पहला टॉपिक आ जाता है तकनीकी सुगमता। मशीन से इसका मतलब है कि इसका संचार नेटवर्क और परिवहन सुविधा आपकी कैसी रहेगी, निर्माण की रूपरेखा कैसी रहेगी, वित्तीय में भवन, भूमि, कारखाना जगह है वहाँ आ जाएगा, आर्थिक आपका आ जाएगा, सामान्य जानकारी आपको देनी ही होगी कि उद्यमी का नाम क्या है, आयु क्या है, परियोजना क्या है। जैसे पेपर पिन बनाना है मान लीजिए हमको, एक बहुत छोटा सा मैं उदाहरण ले रहा हूँ पेपर पिन का, तो हम लोग उसमें आपकी भी शैक्षिक योग्यता वगैरह आएगी, फिर विशिष्ट प्रशिक्षण आपने लिया है कि नहीं, कार्य का अनुभव है कि नहीं आपके पास, वर्तमान व्यवसाय आप क्या कर रहे हैं और या कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, प्रस्तावित परियोजना का विवरण क्या है, माल का उत्पादन कैसे करेंगे, बिक्री और सेवाएं कैसे रखेंगे, मशीनरी की साज सज्जा का आपको बताना होगा, उसका मूल्य क्या है, स्वदेशी है कि आयातित है, आप यहाँ से लेंगे। उसके बाद कच्चा माल कहाँ से आप पाएंगे, उसकी उपयोगिता क्या है, मानव शक्ति मतलब मैन पावर उसके अंदर कितना यूज होगा, और परियोजना का मूल्य मतलब उसमें अस्थायी पूंजी आपकी क्या है, भूमि है, मशीनरी है और प्रारंभिक खर्चे हैं, ये स्थायी पूंजी में आ जाता है। कार्यकारी पूंजी में वही कच्चा माल है, मजदूरी है, वेतन है, उपयोगिता है। मान लीजिए आप राइस मिल ही लगाते हैं तो धान आपका कच्चा माल हो गया, मजदूर उसमें लगेंगे ही, और भी अन्य व्यय होंगे। परियोजना की कुल लागत क्या है आपकी, अन्य व्यय में बिजली वगैरह हो सकता है, बहुत चीज़ें आती हैं, बोरा वोरा। परियोजना की कुल लागत क्या है, तो इसमें दो ही लागत होती है, एक अस्थायी पूंजी और एक कार्यकारी पूंजी।
वित्त का विवरण आप कहाँ से लेंगे कि स्वयं का अंशदान जैसे कहा गया कि दस परसेंट आपको मार्जिन मनी जमा करनी होगी वर्तमान में जो चल रहा है, और कार्यकारी पूंजी आपकी, फिर अवधि ऋण की आप कब तक देंगे, आर्थिक सहायता अनुदान जो आपको हमने अभी बताया कि पैंतीस परसेंट मिल रहा है, पच्चीस से पैंतीस परसेंट। और परियोजना का लाभदायक मतलब ये भी है कि बिक्री में राजस्व का कितना मिलेगा, निर्माण व्यय कितना होगा, बिक्री तथा ऋण व्यय क्या होगा, ब्याज कितना देगा, मूल्य हानि क्या होगा, और उसके बाद इन सबों को जोड़ के आपको लाभ क्या मिलेगा, आयकर आप कितना देंगे। और दूसरा पूरक होता है कि मार्केट और बाज़ार का अध्ययन आपने क्या किया है, क्या आपका अपना मकान संपत्ति है, तो ये बताएं आप। स्वयं का बीमा पॉलिसी है, और फिर आप S C O B C physical handicraft किससे आप हैं, वर्तमान मासिक आय आपकी क्या है, और कुछ निर्देश। तो मैं सीधे रिपोर्ट देख लेता हूँ। जैसे कि मैंने बताया पहले कि ये सब पूरी किताब ही आपकी बहुत ही अच्छी किताब है, और इसमें पेपर पिन का परियोजना मान लीजिए प्रोफाइल आपको बनाना है। एक पेपर पिन जैसे कि जो आप लोग आल पेपर पिन नहीं यूज़ करते हैं, अक्सर टेबल पर रखती रहती है अधिकारी से लेके प्रिंसिपल तक की मेज पे, तो इसका परिचय आप देंगे। पहले पेपर पिन इस्पात का बना होता है, नुकीला भाग होता है, कार्यालयों में कॉलेजों में प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र कहाँ है तो कार्यालय और अनेक जहाँ भी ऑफिस है वहाँ पर सीधे आपूर्ति होती है। उत्पादन लक्ष्य आपका क्या है तो प्रति माह आप मान लीजिए 500 कार्टन प्रति माह का आपने लक्ष्य निर्धारित कर लिया। निर्माण का विवरण आप देंगे तो निर्माण में मृदु एवं कठोर चमकदार इस्पात का प्रयोग किया जाएगा। सर्वप्रथम इसको धो के और फिर इसको जल में धोया जाएगा। पिन को जंग रखने के लिए से उस पर टिन की प्लेटिंग की जाएगी। फिर उसके बाद आपका भूमि और भवन आता है तो निर्मित क्षेत्र ढका हुआ मान लीजिए सौ वर्ग मीटर किराए पर लेंगे तो कि आपका अपना हो तो वो भी लिखें, किराए पर भी ले सकते हैं। कच्चे माल की आवश्यकता आपको कितनी होगी, कठोर चमकदार एक छोटा प्रोजेक्ट लिया गया है एस डब्ल्यू जी एक ये तार का जो है मेजरमेंट आपको मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स में इसमें वायर में पढ़ाएंगे हम आपको वायर गेज का, तो इक्कीस से चौबीस वायर गेज का आपको टन इतना आपको लेना होगा। इसका तीस हज़ार मतलब प्रति माह आपका खर्चा आएगा। और फिर मशीनरी और साज सज्जा, तो स्वचालित पेपर मशीन आप बना लेंगे तो मान लीजिए दो लाख की ये हो गई। फिर उसके बाद उस पर मुलायम चढ़ाने वाला डायनमो के साथ प्रारंभिक लवण जो आप उस पर चढ़ाएंगे वो पैंसठ हज़ार का हो गया। सुखाने के लिए ड्रम मोटर आपका दस हज़ार का हो गया। ग्राइंडर हो गया, उसको मतलब पतला करने के लिए साढ़े सात हज़ार रुपया। तो ये एक फॉर्मेट बन गया आपका मशीनरी और साज सज्जा के लिए। और इसके बाद फिर स्टाफ आप रखेंगे तो कुशल कारीगर एक ठो रखेंगे और अकुशल जो रहेंगे दो ठो रहेंगे तो उनको भी तनख्वाह चार पाँच हज़ार रुपया आप देंगे, और श्रमिक जो होंगे वो भी हज़ार रुपया देंगे। ये मैं नहीं कह रहा हूँ हज़ार देंगे, आप जैसी स्थिति रहेगी वैसा देंगे।
और जो आपके संस्था के खर्च आएगा तो किराया भी आप देंगे, पानी तथा बिजली देंगे, पैकिंग का खर्चा देंगे, बिक्री का खर्चा देंगे, स्टे स्टेशनरी और पोस्टेज आज का भी खर्चा देंगे, प्लेटिंग केमिकल्स जो ले आएँगे वो भी आप प्लेटिंग केमिकल्स का खर्चा देंगे। कार्यशील पूंजी अभी यहाँ आ जाती है, तो कार्यशील पूंजी प्रति माह आपका कच्चा माल पे जाएगी, स्टाफ कर्मचारी भी जाएगी, संस्था आपकी है कोई तो जो फर्म है उस पर खर्चे जाएंगे, अन्य व्यय जाएंगे। तो यहाँ मान लीजिए ये तीस हज़ार, दस हज़ार, पैंतालीस हज़ार इस तरह से आपका खर्चा संस्था खर्चे होंगे, तो ये करीब एक लाख चौदह हज़ार। तो हर फॉर्मेट का अलग अलग खर्चा ये आता जाएगा। और फिर कुल पूंजी निवेश, तो वही दो चीज़ आएंगी, मशीनरी और साज सज्जा पे आएगी, कार्यशील पूंजी पे आएगी, तीन माह के लिए तो ज़रूर रहेगा। तो ये मान लीजिए यहाँ पे आ जाएगी छः लाख पचासी हज़ार। और उसके बाद निर्माण लागत अगर आप यूज़ करेंगे, मैं इसका पेज दे दूंगा, आप इस पेज को देख के और अच्छे तरह समझ जाएंगे। और मैं समरी के रूप में बता रहा हूँ कि इतने पॉइंट्स आपको यूज़ करने होंगे, तब आप जाके एक Project Report बनाएंगे। Project Report कैसे बनाते हैं ये चीज़ मैं बताना चाह रहा हूँ। तो स्टाफ या कर्मचारी, ये किसी पर भी लागू होगा, पेपर मिल ना पिन ना रहे, कोई भी साइकिल का चेन रहे, जो भी रहे, उसमें ये सारे कंटेंट्स आएंगे। संस्था के खर्चे कितने होंगे, मशीनरी साज सज्जा पर दस परसेंट का हार्म भी होगा आपका, ब्याज भी दस परसेंट आपका होगा, जितना लगे, जैसा भी बैंक के साथ आपका करार हो। अब आप आते हैं तो कुल विक्रय प्रति माह में आप कितना करेंगे, तो 600 ग्राम भार के आप मान लीजिए 300 कार्ड बोर्ड बनाएंगे, टन की बिक्री करेंगे अस्सी रुपये प्रति कार्टन के दर से, ये भी आपको बताना होगा। तो मान लीजिए दो लाख चालीस हज़ार की आप बिक्री करेंगे तो कुल लाभ आपका प्रति माह कितना होगा, आ, मासिक लाभ। तो कुल लाभ मतलब कुल बिक्री माइनस निर्माण घटा दीजिए, तो ये आपका बावन हज़ार रुपया मासिक लाभ होगा। अब इसी को वार्षिक लाभ में ले लें तो बारह महीने का गुणा कर देंगे तो छः लाख छब्बीस हज़ार रुपये का आपको लाभ होगा। अब यही पूछता है बिक्री पर लाभ का प्रतिशत क्या होगा, तो जो आपको लाभ मिला और कुल बिक्री हुई, तो लाभ आपको मिला बावन हज़ार रुपया मासिक, बावन हज़ार रुपया, और लागत है आपकी दो लाख चालीस हज़ार, तो ये आपका इक्कीस परसेंट कुल बिक्री का आपका प्रति माह का लाभ होगा। अब यही वार्षिक आप निकालेंगे तो छः लाख ले लेंगे, तो छः लाख बटा अब पूंजी निवेश आपने कितना किया है, यहाँ पर जो कुल पूंजी निवेश आपने किया है छः लाख पचासी हज़ार का, तो ये बटा छः लाख पचासी हज़ार, इसमें जब भाग करेंगे तो ये इक्यानबे परसेंट आएगा। तो पूंजी के निवेश पर आपका लाभ प्रतिशत जो है इक्यानवे परसेंट रहेगा। तो इस तरह से Project Report हम बनाते हैं Udayamita ka Vikash में, मैं आपको ये बताना चाह रहा था। और बाकी तो इसके अंदर और भी ये Project Report आप किसी प्रोफाइल अगर आप बनाएंगे, जिला उद्योग कार्यालय में अगर देंगे तो ये सारे कंटेंट्स आपको बताने होंगे। और इसके अंदर कोई भी आप बनाएँ, और ये मैंने एक फॉर्मेट आपको बताया, इसको भी मैं पेज में दे देता हूँ। परियोजना रिपोर्ट के अंग वही होते हैं कि उत्पाद का चयन करना, रिपोर्ट तैयार करना, वित्त व्यवस्था करना, भूमि तथा भवन का चुनाव करना, प्रतिष्ठान स्थल चुनना कि या तो आप मार्केटिंग कर रहे हैं या दुकान खोल रहे हैं, पंजीकरण कराना, कच्चे माल को प्राप्त करना, मजदूरी की दर, विद्युत पावर के सप्लाई देखना, उत्पादन करना, तैयार माल का मूल्य निर्धारण करना और मार्केटिंग लास्ट है आपका, मार्केटिंग करना और मूल्य निर्धारण करना। तो ये परियोजना के जो आप रिपोर्ट है आपकी, परियोजना मतलब Project Report है, उसके यही अंग होते हैं। और जो यहाँ पर रिपोर्ट जब आप तैयार करेंगे तो ये कंटेंट्स आपको तकनीकी सुगमता से लेकर जितने भी मैंने आपको बताए ये चीज़ आप पूरा संपूर्ण देंगे, तब जाके जैसे प्रारूप मैंने आपको दे ही दिया, इस प्रारूप से अगर आप सबमिट करेंगे अपना Project Report तो उद्योग विभाग से आपको Project Report आपकी प्रोफाइल पास भी हो जाएगी और बैंक में भी जाएगी तो बड़े आराम से वो देख के पूरा समझ जाएंगे कि आपका लाभ हानि क्या है। और छोटे में ही, दो पेज में ही, डेढ़ पेज में कहिए तो ये आपका बन जाएगा। तो ये पहला चैप्टर, अभी इसको हम और पढ़ाएंगे, लेकिन चूँकि पेपर में देखा निकला हुआ है कि नहीं दस लाख ले सकते हैं और इतना आपको मिल सकता है, तो इस तरह से आप देखिए यहाँ तो छः लाख का प्रोजेक्ट है, छः लाख पचासी हज़ार का। तो इसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि जो आप, आपका चूँकि आपका मकान हो सकता है, आपका घर हो सकता है, बिजली आपके पास लगी, लेकिन खर्चे तो आएंगे ही उसका, तो वो सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मैंने देने की कोशिश की है। करंट में प्रोजेक्ट चल रहा है, कंटेंट भी मैं आपको Project Report इसका दे रहा हूँ। अब परियोजना का बता ही दिया कि कोई नई चीज़ बनाएंगे, उसका प्लान करेंगे तो उसी को हम परियोजना कहते हैं। तो परियोजना का अर्थ पूछ सकता है आपसे और इसका उद्देश्य पूछ सकता है, आवश्यकता पूछ सकता है। तो आवश्यकता उद्देश्य दोनों एक ही है कि गांव में अपना स्वरोजगार हो, गांव में दो चार लोगों को और जॉब मिले और बाज़ार में जो है आपको उपलब्धि अच्छी हो, मतलब मिले। तो ये चीज़ें हैं आपके। और इसके प्रमुख चरण मैंने आपको बता ही दिए कि प्रबंध चाहिए, इसके लिए अच्छा चयन सही होना चाहिए, मूल्यांकन सही होना चाहिए कि नहीं हमारा प्रोजेक्ट चलेगा कि नहीं। और परियोजना की पहचान जैसे करता है, आप करने जाएंगे तो आप उसका वित्तीय तकनीकी ज्ञान, अपनी योग्यता का पूरा ध्यान रखिए। और परियोजना को समझने के लिए पेपर पिन तो मैंने एक छोटा सा उदाहरण दे दिया, इस आधार पे आप चाहें तो कोई बड़ा प्रोजेक्ट भी लगा सकते हैं, राइस मिल लगा सकते हैं, आलू कोल्ड स्टोरेज लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं। लेकिन छोटा अगर आप दस लाख के अंदर की बात करें तो पेपर पिन आज की डेट में आ, ये बड़ा अच्छा है। और हमको नहीं लगता कि गाजीपुर जनपद में किसी के पास पेपर पिन बनाने का प्रोजेक्ट होगा या साइकिल के चेन का बनाने का प्रोजेक्ट होगा। तो आप इसको चाहें तो बना सकते हैं पेपर पिन को। और इसकी मार्केटिंग भी आसान है और आराम से आप हर कार्यालय में संपर्क करके अपना इसको इसकी सेल भी कर सकते हैं, डायरेक्ट सेल कर सकते हैं या थोक व्यवसायी के पास भी जाके सेल कर सकते हैं। मेनी मेनी thanks छात्रों। और Udayamita ka Vikash खंड क है इसका, पहला तो पर्यावरण ग्रामीण विकास है, तो ग्रामीण विकास का भी एक चैप्टर हम लेंगे, तो धीरे धीरे एक एक चैप्टर सबका लेते चलेंगे ताकि आपका दोनों खंड एक साथ ख़त्म होता रहे और मोटी मोटी चीज़ें आप जानते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। आप कुछ गलती हुई तो माफ़ करिएगा।